Hello students, welcome to my channel. I am Rashmi, your MathsTeacher. I hope you all are good. तो इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं आज 8.2 एक्सरसाइज। तो 8.2 एक्सरसाइज से पहले मैंने उम्मीद करती हूँ कि आपने इंट्रोडक्शन वीडियो देख लिया होगा। दो तरह के क्वेश्चंस यहाँ पर आएंगे, एक जनरल टर्म से रिलेटेड होंगे जिसका फॉर्मूला हमारा ये रहा, और एक आपके मिडिल टर्म से रिलेटेड होंगे, यानी कि आपको मिडिल टर्म फाइंड करने के लिए कहेंगे। तो दो केस थे, एक केस आपका ये रहा और दूसरा केस ये रहा। तो अभी तक अगर आपने इंट्रोडक्शन वीडियो नहीं देखा है तो पहले इंट्रोडक्शन वीडियो देखना, उसके बाद यहाँ पर आके आपको क्वेश्चंस करने हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन एंड टू यहाँ पर क्या है कि आपको यहाँ पर कॉफिशिएंट फाइंड करना है कि x की power five and x plus three power eight. तो आपको यहाँ कह रहा है कि x plus three की पावर एट है, आप इसको सॉल्व करोगे तो उसमें x power five का कॉफिशिएंट क्या होगा वो निकालना है। तो देखो मैं एक एग्जांपल से समझाती हूँ। जैसे आपको यहाँ पे ये कहा कि x plus one upon x की पावर सिक्स है, इसमें आप मुझे यहाँ पर x की पावर फाइव का कॉफिशिएंट फाइंड करके बताओ। तो एक तरीका तो ये है कि आप इसको पूरा एक्सपांड करके लिख दो। हमने जैसे यहाँ पे बायनोमियल वाला फॉर्मूला लगाया है, पूरा का पूरा हमने इसको एक्सपांड करके लिखा है। अब यहाँ पे देखो x की पावर फाइव कहाँ पे आ रही है, तो यहाँ x power six है या x power आपका यहाँ पे क्या है फाइव है। तो इसको जब हम यहाँ पे पूरा सॉल्व करेंगे ना, तो पूरा सॉल्व करके और यहाँ पे जो आंसर आएगा उसमें से हम देखेंगे। तो देखो x की पावर फाइव तो इसमें आ नहीं रहा, कट गया, तो x power four का देख लेते हैं। तो यहाँ x की पावर फोर का कॉफिशिएंट हमें लिखना है, तो x की पावर फोर के मल्टीप्लाई में जो भी नंबर होगा वो उसका क्या कहलाता है, कॉफिशिएंट कहलाता है। जैसे यहाँ x की पावर सिक्स का कॉफिशिएंट क्या है, वन है, या x की पावर फोर का कॉफिशिएंट क्या है, सिक्स है, या एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट क्या है, फिफ्टीन है यहाँ पे, ठीक है, ये तीन है, फिर तो आपका यहाँ पे x है ही नहीं, डिनोमिनेटर में है। तो फर्स्ट तरीका तो ये है कि आप यहाँ पे पूरा का पूरा उसको एक्सपांड करो। कैसे करो, वही हमारा बाइनोमियल फॉर्मूला लगा के। तो x plus three की पावर एट है, इसमें आपको x की पावर फाइव का कॉफिशिएंट निकालना है, तो हम पूरा ये फॉर्मूला लगाएं और पूरा पावर एट है तो नाइन टर्म आएगी, वो नाइन टर्म्स को यहाँ पर लिखें और फिर उसमें से हम x की पावर फाइव का कॉफिशिएंट देखें, यानी कि x की पावर फाइव के प्रोडक्ट में क्या क्या है वो उसका कॉफिशिएंट बन जाएगा। तो और दूसरा तरीका हमने जो भी पढ़ा है हमारा जनरल टर्म, हम सीधा का सीधा यहाँ पे जनरल टर्म निकाल दे, ऐसी टर्म यहाँ पे बना दे कि जिसमें सिर्फ x power five हो, बाकी सारी हमें नौ टर्म यहाँ पे बनेगी ना, तो बाकी आठ टर्म हमें लिखने की जरूरत नहीं, सिर्फ हम सीधा का सीधा वही टर्म लिख लें। तो वो तरीका तो पुराना है, आपको आता है, हम नया तरीका जो जनरल टर्म वाला फॉर्मूला उससे करते हैं। तो आप यहाँ पे देखो इसकी जनरल टर्म यहाँ पे क्या होगी, तो जनरल टर्म फाइंड करने के लिए मैंने आपको कल भी बताया था। जैसे ये आपका क्वेश्चन है x plus one की पावर यहाँ पर एट है, आपको कहा फिफ्थ टर्म यहाँ पे ढूंढ के बताओ। इसकी एक्सपांशन में आप पूरा एक्सपांड करोगे तो इसमें भी नाइन टर्म आएगी, हमेशा टर्म क्या होती है, एक ज्यादा होती है ना, तो उसमें आप यहाँ पे फिफ्थ टर्म फाइंड करके बताओ। तो हमने इसको यहाँ पे क्या किया, यही फॉर्मूला लिया। ए क्या होगा, जो प्लस से पहले वाला है वो ए होता है, प्लस के बाद वाला क्या होता है बी होता है, एन क्या होता है, जो भी पावर होगी वो आपका एन होगा, और आर इक्वल टू क्या होगा, जो टर्म आपको फाइंड करने के लिए कहा उससे एक कम होता है। तो हमने इस तरह से यहाँ पे इसको सॉल्व किया तो हमें स्पेसिफिक आपकी सीधी की सीधी फिफ्थ टर्म यहाँ पे मिल गई। तो अब हम यहाँ पे देखेंगे हम यहाँ पे कौन सी टर्म फाइंड करें, आर की क्या वैल्यू पुट करें कि हमें एक्स पावर फाइव का कॉफिशिएंट यहाँ पर मिल जाए। तो पहले फॉर्मूला लिख दें। तो ये हमारी जनरल टर्म का फॉर्मूला यहाँ पर हो गया, बिल्कुल बाइनोमियल जैसा है, बस इसमें समेशन नहीं होता है क्योंकि इसमें हम एक टर्म फाइंड करते हैं, वहां पे हम नंबर ऑफ टर्म्स फाइंड करते हैं, जितनी पावर उससे एक ज्यादा था। तो अब इसके अंदर आप यहाँ पे देखो एन की वैल्यू चाहिए, चार वेरिएबल होते हैं N, R, A and B. तो ए यहाँ पे कौन होता है, प्लस के आगे वाला आपका ए होता है, तो ए आपका यहाँ पर एक्स है। बी कौन होता है, तो प्लस के बाद वाला आपका बी होता है, तो ये आपका यहाँ पे थ्री है। फिर एन कौन है, तो एन आपकी यहाँ पावर होती है, पावर कितनी यहाँ पर एट है। और आर कौन है वो अभी डिसाइड नहीं है क्योंकि आर ही हमारा यहाँ पर क्या करेगा, पावर को डिसाइड करेगा कि कौन सा कॉफिशिएंट आएगा। तो जितनी वैल्यू में पता है वो तो हम इसमें पुट कर लें। तो ये आपका यहाँ पर हो गया T R plus one equal to N C R, यानी कि एन की जगह एट रखा, सी आर की वैल्यू में पता नहीं है। ए क्या है आपका एक्स है, एन माइनस आर, तो एन क्या है एट माइनस आर अभी आपका आर ही है, ठीक है। और फिर बी की पावर are, तो बी कितना है तो थ्री और आर आपका आर ही है, ठीक है। ये हमने यहाँ पर लिख दिया, मतलब तीन चीज तो हमने यहाँ पर लिख दी। अब आपको यहाँ पे ये कह रहा है कि भाई आप एक्स की पावर फाइव का कॉफिशिएंट बताओ। तो देखो यहाँ पे सिर्फ हमें x की पावर में कौन है, एट माइनस आर है। तो अगर मैं ये एट माइनस आर जो है वो आपका यहाँ पर क्या हो जाए, एक्स पावर फाइव हो जाए, तो हमारा कॉफिशिएंट हमें मिल जाएगा। अगर ये x की पावर एट माइनस आर ना होके ये x की पावर फाइव होता तो हमें जो कॉफिशिएंट चाहिए, यानी ये और ये कॉफिशिएंट कौन होता है, जिसकी जिसका पूछा है उसको छोड़ के बाकी जो भी प्रोडक्ट में है वो सारा। अगर हमें थ्री की पावर are का कॉफिशिएंट का होता है तो ये दोनों होते, अगर हमें इसका कॉफिशिएंट का है तो ये दोनों है, इस तरह से हुआ ना। तो इस ये एट माइनस आर यहाँ पे नहीं होना चाहिए था, यहाँ पे क्या होना चाहिए था, फाइव होना चाहिए था। तो आप यहाँ पे देखो यहाँ पे फाइव आएगा कैसे, अगर मैं आर की जगह यहाँ पे थ्री रख देती हूँ तो ये एक्स की पावर क्या बन जाएगा, फाइव बन जाएगा। या तो आप ऐसे सोच सकते हो या फिर आप ऐसे भी सोच सकते हो कि here eight minus R equal क्या होना चाहिए आपका फाइव होना चाहिए। तो आपको यहां से इसको सॉल्व करके आर की वैल्यू मिल जाएगी। तो माइनस का आर इधर लेकर आ जाओ, तो ये माइनस का आर इधर जाके प्लस का आर हो गया, प्लस का फाइव उधर लेके चले जाओ तो माइनस का फाइव हो गया। तो this implies are की वैल्यू आपको यहाँ से कितनी मिल गई, थ्री मिल गई। तो आर की वैसे भी आप कॉमन सेंस लगा के भी लिख सकते हो कि मुझे एक्स की पावर फाइव का कॉफिशिएंट चाहिए, that means यहाँ पे आर क्या होना चाहिए, थ्री होना चाहिए। यहाँ थ्री होते ही एक्स पावर क्या बन जाएगा, फाइव हो जाएगा। हम एक यहाँ पे रिलेट करके देख रहे हैं, ये हमने जनरल टर्म लिख दिया। अब यहाँ पे ये आर क्या होना चाहिए वो आपको यहाँ पे या तो कैलकुलेट करके देख लो या आप सीधा यहाँ से वैल्यू को देख सकते हो कि भाई यहाँ पे क्या होना चाहिए। तो आर इक्वल टू आपका यहाँ पे क्या आ गया, थ्री आ गया। तो अब जहां भी आर दिख रहा है वहां पे थ्री रख दो, तो ये टी आर की जगह रखा थ्री प्लस वन, तो यानी कि फोर्थ टर्म होगी जहां पर हमें एक्स पावर फाइव मिलेगा। थ्री प्लस वन फोर हो गया ना, तो ये हो गया एट सी आर की जगह हमने यहाँ पे क्या रखा है, थ्री रखा है। फिर एक्स की पावर क्या रखा है, एट माइनस थ्री हो गया, और थ्री की पावर भी यहाँ पे थ्री हो गया।
तो एक बार इसको थोड़ा सा हम यहाँ पे क्या करें, सॉल्व कर लें। तो ये आपका एट सी थ्री हो गया और ये एक्स की पावर फाइव हो गया और थ्री की पावर यहाँ पे क्या हो गया, थ्री हो गया। तो अब सीधा यहाँ से आप कॉफिशिएंट लिख लो, बाद में इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो now coefficient of x power five in expansion of x plus three की पावर एट, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका एट सी थ्री, जिसका कॉफिशिएंट पूछा है ना उसको छोड़ दो, बाकी जो प्रोडक्ट में वो यहाँ पे लिख दो। Eight C three three power three हो गया। बस अब आपको यहाँ पे फॉर्मूले से सॉल्व करना है। तो हमें पता है एट सी थ्री क्या होता है, एन सी आर का फॉर्मूला हमें पता है, factorial n upon factorial r factorial n minus r होता है, यही आपको पता है ना। तो बस सीधा का सीधा यहाँ पे पुट कर दो। तो ये फैक्टोरियल एट हो गया, ये फैक्टोरियल थ्री हो गया, ये फैक्टोरियल आपका एट माइनस का थ्री हो गया, थ्री पावर थ्री तो थ्री इंटू थ्री इंटू ये थ्री हो गया। तो फैक्टोरियल एट को सॉल्व करो, एट इंटू यहाँ एट माइनस थ्री कितना आएगा, फाइव आएगा ना, तो यहाँ तक हम फाइव तक लिख देंगे, eight seven six into factorial five, क्योंकि फैक्टोरियल फाइव से फैक्टोरियल फाइव क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, और थ्री को ओपन कर दो तो one into two into three हो गया, और ये आपका eight minus three factorial five हो गया, तो ये फाइव से तो ये फाइव कैंसिल हो गया, थ्री टू जा सिक्स से ये आपका सिक्स कैंसिल हो गया, और ये कितना हो गया थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा कितना हो गया आपका ट्वेंटी सेवन हो गया। तो ये ये एट सेवन जा कितना हो गया फिफ्टी सिक्स हो गया, fifty six into twenty seven हो गया। तो fifty six into twenty seven को जब आप सॉल्व करोगे तो ये कितना आएगा वन फाइव वन टू आएगा। तो ये हमारा यहाँ पर क्या हो गया, hence coefficient of hence coefficient of x power five कितना हो गया आपका वन फाइव वन टू हो गया। इजी था ना, तो ये देखो इससे इजी है, और उस मेथड से अगर आप करोगे तो पूरा का पूरा एक्सपांड करके आपको लिखना पड़ेगा, फिर आप वहां पे कोफिशिएंट को लेकर जाओगे। तो यहाँ पे हमने रैंडम अभी आर की वैल्यू हमारे पास नहीं थी तो हमने नहीं रखी, और बाद में हमने कैलकुलेट करके देख लिया या अपने अपने हिसाब से यहाँ पे पुट करके देख लिया कि भाई आर क्या रखेंगे कि एक्स पावर फाइव बनेगा, तो थ्री रखने पर बनेगा, वैसे करके हमने आर की वैल्यू को फाइंड कर लिया और सीधी हमने वही टर्म निकाल ली। ये कौन सी टर्म है, ये फोर्थ टर्म है। हमने सीधी यहाँ पे फोर्थ टर्म निकाल ली जिसमें हमें एक्स पावर फाइव का क्या मिलेगा, कॉफिशिएंट मिलेगा। अब इसका सेकंड देखो, नाउ क्वेश्चन नंबर टू। अब आपको यहाँ पे क्या कह रहा है कि a माइनस टू बी की पावर ट्वेल्व है, इसके एक्सपांशन में a पावर फाइव और b पावर सेवन का कॉफिशिएंट यहाँ पर क्या होगा। तो मतलब हमें यहाँ पे क्या लेना है, a पावर फाइव लेना है, b पावर सेवन लेना है, और इसके मल्टीप्लाई में यहाँ पर क्या है वो इसका यहाँ पर क्या होगा, कॉफिशिएंट होगा, वही इसका क्या होगा, कॉफिशिएंट होगा। तो वही हम रैंडम यहाँ पे देखेंगे। अब हमें नहीं पता कि कौन सी टर्म होगी जिसका ये वाला आपका इस तरह का आपको मिलेगा, जैसे एक्स पावर फाइव में देखा था ना, तो हमें एक्चुअल में यहाँ पे आर नहीं पता, क्योंकि आर ही आपको नंबर ऑफ टर्म बता रहा है। आर जीरो है तो फर्स्ट टर्म है, आर वन है तो सेकंड टर्म है, are to है तो थर्ड टर्म है। तो बाकी सारी चीजें इसीलिए हम सीधा सीधा कहाँ जा रहे हैं, इसको पूरा ट्वेल्व पावर है ना तो थर्टीन टर्म आप थोड़ी ना लिखोगे, तो हम सीधा यहाँ पे वही टर्म निकाल के लेकर के आएंगे जिसमें ए पावर फाइव और बी पावर सेवन है, हमारी कैलकुलेशन से या हमारे कॉमन सेंस से। तो हम सीधा का सीधा किसके पास गए, जनरल टर्म वाले फॉर्मूला के पास गए हेल्प मांगने के लिए। तो इसने कहा भाई तुम्हारे पास क्या क्या है, तो हमारे पास इसमें n है, n कितना है, n जो होती है वो पावर होती है, तो वो 12 है। अब मैंने फॉर्मूले में यहाँ a b इसलिए नहीं लिखा क्योंकि क्वेश्चन में आपका यहाँ पर क्या है, a b है, और हमारे पास जो एक्सपांशन वाला फॉर्मूला होता है वो हमारे पास a plus B की पावर n वाला होता है, a minus B वाला कुछ नहीं होता है। तो हमें इसको थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, यहाँ पे प्लस करना पड़ेगा और माइनस का साइन किसको दे देना पड़ेगा, टू बी को दे देना पड़ेगा। यही हमने पढ़ा था ना 8.1 में कि यहाँ माइनस आता है तो हमारे पास जो फॉर्मूला है उसमें प्लस होता है, तो आप माइनस जिसका है उसी को पकड़ा दो। तो ये माइनस टू बी का है ना, इसको पकड़ा दिया और बीच में हमने प्लस कर दिया। तो एन इक्वल टू आपका 12 हो गया। ये पहला प्लस से पहले वाला हमारा ए होता है, लेकिन यहाँ कंफ्यूज हो जाओगे इसलिए फॉर्मूले में मैंने वेरिएबल चेंज कर दिया। तो प्लस से पहले वाला आपका x हो गया, x equal to ए हो गया, प्लस के बाद वाला आपका y हो गया, यानी कि ये आपका माइनस का टू बी हो गया। और r अभी हमें पता नहीं है, वो हम अपनी कैलकुलेशन से या कॉमन सेंस से हम यहाँ पे लिख लेंगे। तो वैल्यू पुट कर दो, T R plus one equal to N C R, यानी कि ट्वेल्व सी आर हो गया। एक्स, एक्स की जगह कौन है आपका ए, ए की पावर एन माइनस आर यानी कि ट्वेल्व माइनस आर, और बी कौन है यानी कि वाई कौन है, तो ये आपका माइनस का टू बी है, तो माइनस के टू बी की पावर यहाँ पे आर, ये हमने यहाँ पर लिख दिया। तो अब आप यहाँ पे कैलकुलेट करके देखो, हमें यहाँ पे क्या चाहिए, हमें इस तरह से आर की वैल्यू पुट करनी है कि ए की पावर फाइव हो जाए, बी की पावर सेवन हो जाए। तो यहाँ पे देखो ए पावर फाइव हो जाए, यानी कि ये जो ट्वेल्व माइनस आर है वो तो फाइव के इक्वल हो जाए, और यहाँ पे बी की पावर क्या हो जाए, सेवन हो जाए। तो यहाँ बी की पावर सीधा सीधा ओनली are है, एन माइनस आर की फॉर्म में नहीं है, तो यहाँ से आपको आइडिया लग जाएगा आर कितना है। इसको थोड़ा सा और सॉल्व कर लेते पहले। ये ट्वेल्व सी आर हो गया, ए की पावर ट्वेल्व माइनस आर हो गया, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या करो, ये माइनस, ये तीन टर्म है अंदर, एक माइनस है, एक टू है और एक बी है। तो माइनस वन की पावर आप आर यहाँ पे अलग कर दो, टू की पावर यहाँ पर आर अलग कर दो और बी की पावर आर यहाँ पर अलग कर दो। अलग अलग कर दिया, हमें वैसे भी सॉल्व करना पड़ेगा ना, तो माइनस वन का अलग कर दिया, टू अलग कर दिया और बी अलग कर दिया। तो आप तो चाहे तो बी को कंपेयर कर लो या चाहे आप ए को कंपेयर कर लो, आपको यहाँ पे आंसर मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे देख लेती हूँ, मुझे यहाँ बी की पावर आर है, लेकिन मुझे बी की पावर यहाँ क्या चाहिए, सेवन चाहिए। तो अगर इन दोनों को मैं कंपेयर करती हूँ, मैं यहाँ पेंसिल से लिख लेती हूँ साइड में, है ना, तो यहाँ पे आपको ध्यान रहेगा। ये b की पावर r है और हमें b की पावर क्या चाहिए, सेवन चाहिए। तो ये कब होगा, ये दोनों आपस में इक्वल कब होंगे, जब पावर इक्वल होगी। तो this implies r equal to यहाँ से आपका कितना आ रहा है, सेवन आ रहा है। और अगर इसको अगर यहाँ पे देखते हैं, यहाँ a की पावर क्या है, ट्वेल्व माइनस आर है, और हमें a की पावर क्या चाहिए, फाइव चाहिए। तो ये दोनों टर्म इक्वल कब होगी, ये आपका यहाँ पर a power five कब बनेगा, जब ये पावर कितने हो जाए, फाइव हो जाए। तो इसको सॉल्व करो, यहाँ से आर मिल जाएगा, twelve minus r equal to five, five को इधर लेके जाओ तो ये माइनस का फाइव हो गया, माइनस का इधर आएगा प्लस का आर हो गया, तो ट्वेल्व माइनस फाइव क्या हो गया, सेवन हो गया। यानी कि यहाँ से भी हमें आर सेवन मिल रहा है, यहाँ से भी हमें आर सेवन मिल रहा है, चाहे आप बी को सॉल्व करो चाहे आप ए को सॉल्व करो। तो here, here put R equal to seven. क्यों? तो ये रीजन हमने साइड में लिख दिया है, आप एग्जाम में डायरेक्ट यहाँ पे लिख सकते हो। तो ये आपका यहाँ पे कितना हो गया, ट्वेल्व सी सेवन हो गया, ए की पावर ट्वेल्व माइनस सेवन हो गया, ट्वेल्व माइनस सेवन आपका क्या बन जाएगा यहाँ पर फाइव बन जाएगा। फिर माइनस वन की पावर आपका सेवन हो गया, टू की पावर आपका सेवन हो गया और बी की पावर भी आपका यहाँ पर क्या हो गया, सेवन हो गया। तो ए पावर सेवन हो गया, ए पावर फाइव हो गया, बी पावर यहाँ से सेवन हो गया। अब वन बाय वन आप इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो ये आपका ट्वेल्व सी सेवन हो गया, इसको सॉल्व कर लेते हैं, ए पावर फाइव हो गया, माइनस वन की पावर सेवन हो गया, टू की पावर यहाँ पे सेवन और बी की पावर सेवन। तो ये हमने सॉल्व कर लिया। अब इनका कॉफिशिएंट चाहिए ना, तो आप सीधा का सीधा यहाँ पे लिख दो। तो hence coefficient of, coefficient of a power five b power seven, तो ये क्या हो जाएगा, सिर्फ आपको क्या कर देना है, इस टर्म को और इस टर्म को छोड़ देना है, बाकी सारे इनके क्या हो जाएंगे कॉफिशिएंट, मतलब इनके मल्टीप्लाई में कौन है, ये सब आपस में मल्टीप्लाई है ना, तो हम इसको a power five b power seven ऐसे भी लिख सकते हैं। देखो कैसे, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, twelve C seven minus one की पावर सेवन, टू की power seven, a five b seven ऐसे लिख सकते हैं। तो बस अब आपको यहाँ पे क्या करना है, सिर्फ इसको छोड़ देना है, बाकी सारे के सारे यहाँ पे लिख देना है। तो ये आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, twelve C seven minus one की पावर सेवन, टू की पावर सेवन हो गया। अब बस इसको बस सॉल्व करो, तो ट्वेल्व सी सेवन वही एनसीआर वाला formula, factorial twelve, factorial seven, factorial twelve minus seven हो गया। अब नेगेटिव वन है, जब भी पावर ऑड होगी that means वो माइनस है, इवन होगी तो प्लस होगा, ऑड होगी तो माइनस होगा। तो हमें सॉल्व करने की जरूरत नहीं, सिर्फ सा-, ऊपर पावर को देख करके हम आइडिया लगा देंगे या प्लस आएगा या माइनस आएगा। और ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, टू की पावर सेवन हो गया। ठीक है, तो अब इसको सॉल्व करो, फैक्टोरियल ट्वेल्व, तो ट्वेल्व माइ ये सेवन है ना, तो सेवन तक खोल लेते हैं इसको, twelve into eleven into ten into nine into eight into factorial seven. तो फैक्टोरियल सेवन से तो फैक्टोरियल सेवन कैंसिल हो जाएगा, तो इसको एज इट इज रख देते हैं। ट्वेल्व माइनस सेवन क्या हो जाता है यहाँ पे, फाइव हो जाएगा। तो फाइव को आप कैसे ओपन करोगे, one into two into three into four into five हो गया, और ये आपका two power seven as it is. तो ये इससे ये कैंसिल हो गया, फिर आपका यहाँ पे फोर फोर टू जा एट से एट कैंसिल हो गया, फिर आपका यहाँ पे थ्री से ये कैंसिल हो गया, थ्री थ्री जा नाइन, और फाइव से आपका ये कैंसिल हो गया, फाइव टू जा टेन हो गया। तो यानी कि बचा क्या यहाँ पे, twelve into twelve into eleven into ये आपका सिक्स बचा, थ्री टू जा सिक्स हो गया, और टू पावर सेवन क्या होता है तो वन ट्वेंटी एट होता है। तो बस अब इन सारे को, और ये माइनस हमारा जो है वो सात का सात चल ही रहा है, तो इन सबको जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये आपका आएगा one zero one three seven six आ जाएगा। ये तो आप मल्टीप्लाई करके देख लोगे, तो that means इसकी एक्सपांशन जब आप करोगे तो उसमें a power five b power seven का कोफिशिएंट यहाँ पर क्या होगा, तो ये होगा माइनस का one zero one three seven six होगा। तो बिना हमने एक्सपांशन का फॉर्मूला लगाए यहाँ पे डायरेक्ट सीधा जनरल टर्म का फॉर्मूला लगा करके हमने सॉल्व कर लिया। आप कंफ्यूज हो रहे हो इसमें तो आप वो वाला मेथड भी करोगे तब भी राइट है, बट वो बहुत लेंदी जाएगा, ये आप सीधा यहाँ पे कर सकते हो। Now next question number three देखो।
Now question number three and four में आपको जनरल टर्म लिखनी है, यानी कि थर्ड में और फोर्थ में। जनरल टर्म मीन्स यहाँ पे क्या हो गया, जो हमारा फॉर्मूला है, तो जनरल टर्म में एक्चुअली में आपको पता क्या नहीं होता। देखो ये जो क्वेश्चन आपको गिवन है ना, जनरल टर्म में टोटल चार वेरिएबल होते हैं, एक एन होता है, एक आर होता है, एक ए होता है और एक बी होता है। तो एन ए बी तो आपको क्वेश्चन में गिवन होता है। ये आपका यहाँ पे प्लस का साइन बनाएंगे ना, प्लस के पहले वाला ए होता है, प्लस के बाद वाला बी होता है, ये जो पावर है वो आपकी यहाँ पर एन होती है, ठीक है। लेकिन हमें आर पता नहीं होता। जब क्वेश्चन में आपको कहे कि आप फिफ्थ टर्म यानी कोई स्पेसिफिक टर्म फाइंड करके बताओ, तब हम यहाँ पे फिफ्थ टर्म है तो आर उससे एक कम यहाँ पे यूज ले लेते हैं। बट यहाँ क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। क्वेश्चन के लिए आपको जनरल टर्म कह रहे हैं तो आप यहाँ कंफ्यूज हो कि यार जनरल टर्म कैसे फाइंड करेंगे, तो जनरल टर्म का फॉर्मूला लगाना है, वही टी आर प्लस वन वाला, यहाँ पे देखो मैं लिखती हूँ, ठीक है। तो ये वाला हमें फॉर्मूला बताना है। जैसे क्वेश्चन को देखो, जनरल टर्म पूछा है, जनरल टर्म वाला फॉर्मूला आपको याद है वो लेकर आ जाओ। अब इसमें से आपको एन की वैल्यू पता है, अगर हम थर्ड क्वेश्चन के यहाँ पर बात करते हैं तो ये एक्स स्क्वायर माइनस वाई की पावर सिक्स है, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस नहीं होना चाहिए हमारे फॉर्मूले में, हमेशा प्लस होना चाहिए। तो जिसका साइन है उसको पकड़ा दो, वाई का साइन है ना नेगेटिव, तो हमने इसको पकड़ा दिया। तो इस क्वेश्चन के अगर अंदर अगर हम देखें तो प्लस से पहले वाला क्या होता है, ए होता है, यही होता है ना हमारा, ये ए प्लस बी की पावर एन, यही फॉर्मूला होता है ना बाइनोमियल वाला। प्लस के पहले वाला कौन होता है, ए होता है। तो यहाँ पे ए कौन है, एक्स स्क्वायर है। प्लस के बाद वाला कौन होता है, बी होता है। तो बी यहाँ पे कौन है, माइनस वाई है। पावर जो होती है वो हमारा एन होता है, तो ये सिक्स है। अब हमें यहाँ पे आर नहीं पता है तो नहीं पता तो नहीं पता, जो हमें पता है वो पुट करके रख लो। इस फॉर्मूले से यहाँ पे क्या होगा कि आपने इसको लिख दिया, आपको फर्स्ट टर्म फाइंड करना है तो आप आर की जगह यहाँ पे क्या रखोगे, जीरो रखोगे। सेकंड टर्म फाइंड करना है, आर की जगह टू रखोगे। तो बस हमें वहां तक जनरल टर्म फाइंड करके बता देना है। तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, T R plus one, T R plus one कितना हो जाएगा, वैल्यू पुट करो, एन, एन कितना है सिक्स सी आर, तो ये हो गया सिक्स सी आर हो गया। ए कौन है, तो ये एक्स स्क्वायर हो गया, एन माइनस आर यानी कि सिक्स माइनस आर हो गया, और बी कौन है तो माइनस वाई हो गया, और आर तो ये यहाँ पर आर हो गया। बस इसको थोड़ा सा हम सॉल्व कर लेते हैं और यही हमारा जनरल फॉर्म हो जाएगा। तो ये सिक्स सी आर हो गया, फिर ये टू इधर अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो टू इसके पास भी जाएगा और इसके पास भी जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, एक्स की power six into two twelve, फिर माइनस टू इंटू आर, तो ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, टू आर हो गया। फिर यहाँ पे नेगेटिव भी है, पॉजिटिव और वाई भी है, दो टर्म है, तो नेगेटिव के साथ आर अलग दे दो और वाई के साथ आर अलग दे दो। भाई हमने इस तरह से इसको सॉल्व करना है। हमेशा यहाँ पे जो जनरल टर्म में कह रहे हैं तो उसमें एनसीआर ए और बी बिल्कुल ऐसे ही होने चाहिए, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर ये नेगेटिव वाले को सबसे पहले आगे लिख देता हूँ, माइनस वन की पावर are हो गया, फिर सिक्स सी आर हो गया, एक्स की power twelve minus two R हो गया और वाई की पावर are हो गया। तो ये हमारा यहाँ पर क्या हो गया, जनरल टर्म हो गया। अब इससे आप जो चाहे वो टर्म यहाँ पे फाइंड कर सकते हो आर की वैल्यू पुट करके, ठीक है। तो कोई आपको स्पेसिफिक टर्म फाइंड करने के लिए कहे fourth term, fifth term, tenth term, तब भी आपको यही फॉर्मूला लगाना है।
उस कंडीशन में आपको आर की वैल्यू पता होती है। और सिर्फ जनरल टर्म फाइंड करने को कहे तो आपको यहाँ पे आर की वैल्यू नहीं पता है, बाकी सारी तीन वैल्यू आपको यहाँ पे पुट कर देनी है। अब नाउ क्वेश्चन नंबर फोर देखो यहाँ पे, तो x की power two minus y x की पावर ट्वेल्व। तो एक ही फॉर्मूले से रिलेटेड क्वेश्चन को अलग अलग तरीके से बोल सकते हैं। या तो आपको कोई स्पेसिफिक टर्म फाइंड करने के लिए कहेंगे, जैसे कि अभी हम आगे क्वेश्चन करेंगे, इसमें फिफ्थ करेंगे, सिक्स्थ करेंगे, वहां आपको सीधा कहेंगे ट्वेल्थ टर्म फाइंड करो, तो हम ये वाला फॉर्मूला लगा देंगे। और आपको कहे जनरल टर्म फाइंड करो तब भी हम यही वाला फॉर्मूला लगाएंगे यहाँ पे। तो अब आपका यही हो गया, सेम फॉर्मूला लिख लेते पहले, T R plus one equal to N C R A की power n minus r B की पावर are हो गया। तो देखो इसमें से आपका अगेन यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, बीच में माइनस है ना, माइनस है तो यहाँ पे क्या होगा, इसको हमें प्लस बनाना पड़ेगा। तो माइनस साइन किसका है भाई, इसका साइन है, इसको पकड़ा दो, तो ये माइनस का वाई एक्स हो गया और बाहर हो गया आपका ट्वेल्व हो गया। तो अब इसमें से देखो कौन क्या क्या है, ए कौन है आपका एक्स स्क्वायर है, बी कौन है तो माइनस का वाई एक्स है, ये बी है, एन कौन है तो ये आपका यहाँ पे ट्वेल्व है, और आर हमें यहाँ पे नहीं पता तो आर को हम पुट ही नहीं करेंगे। तो अब लिखो आगे, तो रखो वैल्यू इसके अंदर T R plus one equal to N C R, तो एन कितना है ट्वेल्व सी आर हो गया। फिर ए, तो ए कितना है तो ये आपका यहाँ पर एक्स स्क्वायर हो गया और इसकी पावर कितनी है एन, यानी कि ट्वेल्व माइनस आर हो गई। फिर आपका बी कौन है तो बी आपका माइनस वाई एक्स है, माइनस वाई एक्स की पावर यहाँ पर आर होती है तो ये आपका यहाँ पे आर हो गया। तो ये हमारी जनरल टर्म है। अब इसको थोड़ा सा हम सॉल्व कर लें, तो सॉल्व करके सॉल्व तरीके से आपको इसको आंसर लिख करके देना है, ठीक है, ऐसे ही नहीं छोड़ देना। तो ये टू इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो सेम यहाँ पे ये होगा ट्वेल्व टू जा, तो ये आपका यहाँ पर हो गया ट्वेंटी फोर और माइनस का टू आर हो गया, टू इधर भी मल्टीप्लाई हो गया, इधर भी मल्टीप्लाई हो गया। अब यहाँ पे पावर में टोटल तीन टर्म है, माइनस भी है, वाई भी है, एक्स भी है, तो आर सबको सेपरेट कर दो। ऐसे हम कर सकते हैं ना, ए बी सी की पावर अगर टू है तो इसको हम A square B square C square ऐसे भी लिख सकते हैं। सेम यहाँ पे भी ऐसे ही कर रहे हैं, माइनस वन की पावर आर अलग कर दिया, वाई की पावर आर अलग कर दिया और एक्स की पावर आर अलग कर दिया। ये हम माइनस को इसलिए अलग कर रहे हैं ताकि आप आर की वैल्यू पुट करोगे तो सॉल्व करना यहाँ पर इजी रहेगा। तो ये फाइनल आंसर इस तरह से देते हैं। तो ये नेगेटिव वाले को सबसे पहले आगे रख दो क्योंकि साइन हमेशा कहाँ रहता है आगे। फिर आपका यहाँ क्या हो गया ट्वेल्व सी आर हो गया। अब देखो ये भी एक्स है, ये भी एक्स है, तो दो एक्स है तो ये तो सॉल्व करने पड़ेंगे। तो मल्टीप्लाई में क्या होता है, ये एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे एक्स क्यूब है, बेस सेम होता है और मल्टीप्लाई में तो पावर क्या होती है ऐड हो जाती है। तो टू प्लस थ्री यानी एक्स पावर कितना हो जाएगा फाइव हो जाएगा। सेम यहाँ पे भी ऐसे होगा, एक्स की power twenty four minus two R और ये आर यहाँ पे आके प्लस हो जाएगा, भाई प्लस का साइन है तो प्लस ही होगा ना, बेस सेम पावर ऐड होती है।
और ये y की पावर यहाँ पे कितना हो गया, r हो गया। तो अब इसको आगे फिर से सॉल्व करो, माइनस वन की power r, twelve C r, x की पावर, अब देखो ट्वेंटी फोर तो यहाँ पे एज इट इज रहेगा, ट्वेंटी फोर तो एज इट इज रहेगा, टू आर और ये वन आर, जिसके साथ आर चिपका है ना वो सॉल्व होते हैं। तो टू में से वन गया, प्लस माइनस माइनस होता है, टू में से वन गया तो वन आर बचा, तो यहाँ पे आर वन के साथ तो मल्टीप्लाई तो कोई फर्क नहीं पड़ता ना, वन इंटू आर तो आर ही हो जाएगा, और साइन नेगेटिव आएगा क्योंकि टू टू आर बड़ा है, और ये वाई की पावर आर हो गया। तो यही हमारा यहाँ पर क्या हो गया, जनरल टर्म हो गया। यही जो हमें कहा था ना फाइंड करने के लिए, वो यही थी जनरल टर्म। अब आपको इस क्वेश्चन के अंदर कोई भी इसके एक्सपांशन में कोई भी कहे इलेवेंथ टर्म फाइंड करके बताओ, तो आर की जगह क्या पुट करना है, एक कम टेन रखोगे तभी तो यहाँ इलेवन होगा, तो टेन प्लस वन, तो आर की जगह टेन रख दोगे, सेकंड टर्म का तो आर की जगह वन रख दोगे, तो ये हमारी जनरल टर्म हो गई। अब इसे जो टर्म फाइंड करने के लिए कहेंगे वो हम यहाँ पे क्या करेंगे, कर लेंगे। तो नाउ क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे देखो, find the fourth term in the expansion of x minus two y power twelve. तो ये जो हमारा जनरल टर्म का फॉर्मूला था, इसमें दो तरह के क्वेश्चन आपको पूछ रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन तो ये कि कोई स्पेसिफिक टर्म फाइंड करने को कहेंगे कि भाई फोर्थ टर्म बताओ, फिफ्थ टर्म बताओ, तब हमें सीधा ये फॉर्मूला लगा करके वो टर्म फाइंड कर लेंगे। या फिर आपको कहेंगे कि आप जनरल टर्म फाइंड करके बताओ, तो, तो सीधा फॉर्मूला लगा देंगे, बस वहां हमें आर की वैल्यू पता नहीं होगी और इसके अंदर हमें चारों की वैल्यू पता होगी, और सीधा जनरल टर्म कहेंगे तो उसमें हमें सिर्फ तीन वैल्यू पता होगी। ये दोनों क्वेश्चन का डिफरेंस है। एक ही फॉर्मूले से कितनी तरह के क्वेश्चन पूछ सकते हैं वो आपको वहां पर पता होना चाहिए, तभी आप एग्जाम में कंफ्यूज नहीं होंगे। कि वहां इतना टाइम नहीं होता कि हम इतना लंबा चौड़ा टाइम दे करके वहां सोच सके, तो आपको एक मेथड अगर पता है तो उस मेथड से कितने तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं वो आपको पता होना चाहिए। तो अब आपको यहाँ पे क्या कहा कि जब आप इसका एक्सपांशन करोगे तो आपको यहाँ पे फोर्थ टर्म बतानी है, ठीक है। तो ये हमने क्वेश्चन लिख दिया। अब इसके एक्सपांशन की बात हो रही है तो हमारे पास एक्सपांशन का फॉर्मूला है ए प्लस बी की पावर एन का। तो ये तो हमारा ए प्लस बी की पावर एन की फॉर्म में नहीं है, तो इसको हमेशा आप चेंज कर दो। तो ये हमारा x हो गया, माइनस का साइन टू वाई का है तो इसको दे दिया हमने, बाहर क्या कर दिया, प्लस कर दिया, क्योंकि कोई फर्क नहीं पड़ता, प्लस माइनस वापस क्या होता है, माइनस होता है, लेकिन हमें हमारा जो स्टैंडर्ड फॉर्मूला है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर चलना होता है। तो ये हमने इस तरह से लिख दिया। अब इसने कहा कोई स्पेसिफिक टर्म जब फाइंड करनी है तो आपको ध्यान होना चाहिए कि हमें यहाँ पर हमारा जनरल टर्म वाला फॉर्मूला ही यूज करना है, वही शॉर्ट तरीका है। अदरवाइज आप इसका पूरा ट्वेल्व पावर है तो इसका थर्टीन तक पूरा एक्सपांशन करो, जैसे ये यहाँ पे किया हुआ है ऐसे, ये वहां पावर सिक्स है ना तो सेवन सेवन टर्म आएगी, one two three four five six seven, या तो ऐसे पूरे एक्सपांड करो Binomial Theorem से, और फिर आपको कहे कि आप फोर्थ टर्म फाइंड करो तो वन टू थ्री फोर, फिर आप यहाँ पे फोर्थ टर्म को बताओ। तो ये तो बहुत लेंदी हो जाएगा ना, हम सीधा यहाँ पे जनरल टर्म के फॉर्मूला से डायरेक्ट यहाँ पे फोर्थ टर्म निकाल लेंगे। तो जनरल टर्म का फॉर्मूला लिखो पहले, ठीक है, तो ये हमारा हो गया फॉर्मूला। अब कुछ नहीं करना है, ये हमारा फॉर्मूला बिल्कुल इसी के फॉर्मूले की तरह, यहाँ सिर्फ समेशन हटाना होता है, r equal to zero to n, फिर एन सी आर एक्स की पावर या ए की power n minus r b की पावर आर, ये फॉर्मूला होता है ना, तो ये एज इट इज यहाँ पे, क्योंकि इससे हमें नंबर ऑफ टर्म्स मिलती है, इससे हमें सिर्फ एक टर्म मिलती है। तो देखो यहाँ पे एन कौन है, तो एन क्या होता है, जो क्वेश्चन आपको दिया उसकी पावर, तो एन इक्वल टू आपका यहाँ पर ट्वेल्व हो गया। ए कौन होता है, तो ये प्लस के साइन से पहले वाला आपका ए होता है, तो ए इक्वल टू आपका एक्स हो गया। फिर बी कौन होता है, तो प्लस के बाद वाली टर्म जो होती है वो बी होती है, तो बी कौन हो गई, माइनस का टू वाई हो गई। और आपको क्या कहा है, फोर्थ टर्म फाइंड करो, तो आर इक्वल टू आपका क्या होता है, थ्री होता है। देखो टी आर प्लस वन है, तो मैंने आपको पहले ही कहा था कि यहाँ पे क्या रखोगे कि फोर्थ आएगा, थ्री प्लस वन ही तो फोर होगा। और मैंने आपको वैसे भी पहले भी बताया था, क्योंकि हम जो हमारा जनरल फॉर्मूला है उसमें r equal to zero put करते हैं तो हमें फर्स्ट टर्म मिलती है, r equal to one put करने पर सेकंड टर्म मिलती है, r equal to two put करने पर थर्ड टर्म मिलती है। तो अगर मुझे फोर्थ टर्म चाहिए तो मैं आर इक्वल टू क्या पुट करूंगी, यहाँ पर थ्री पुट करूंगी। तो ये चीज आप हमेशा अपने दिमाग में रखना कि जो भी टर्म आपको फाइंड करने के लिए कहा है, तभी फॉर्मूले में यहाँ सीधा नहीं लिख लिया कि टी आर नहीं लिख दिया, टी आर प्लस वन इसीलिए लिखा है कि जो आपको फाइंड करना है उससे एक कम, यहाँ पे फोर बनाना है तो आर की जगह पे आपको थ्री रखना पड़ेगा, फाइव बनाना है तो आर की जगह फोर रखना पड़ेगा, एट टर्म फाइंड करनी तो आर की जगह सेवन रखना पड़ेगा, क्योंकि हमारा समेशन कहां से शुरू होता है, आर इक्वल टू जीरो से शुरू होता है। तो यहाँ पे तो हम जीरो से काउंटिंग स्टार्ट करें, लेकिन जब टर्म की काउंटिंग करते हैं वो वन टू थ्री से करते हैं। तो आर इक्वल टू जीरो पे हमें फर्स्ट टर्म मिलती है, टू पे हमें यहाँ पे थर्ड टर्म मिलती है, तो हमें अगर फोर्थ टर्म फाइंड करनी तो आर इक्वल टू हमें थ्री पे मिलेगी। तो बस ये तो आप क्वेश्चन में देख के लिख दोगे, एन ए बी में तो आप कोई भी गलती नहीं करोगे, एक भी बच्चा गलती नहीं करेगा। बस इस आर वाले कंसेप्ट को आप यहाँ पर ध्यान रखना, ठीक है। बस अब ये वैल्यू इसमें आप पुट कर लो और सॉल्व कर लो, हो गया आपका यहाँ पे फोर्थ टर्म आ जाएगी। तो T three plus one equal to N C R, तो ये कितना हो गया ट्वेल्व सी आर कितना है आपका थ्री है। ए कौन है, ए की जगह पे एक्स है, एन माइनस आर यानी ट्वेल्व माइनस आपका कितना हो गया यहाँ पर थ्री हो गया। फिर उसके बाद आपका ये माइनस बी कौन है, तो बी माइनस का टू वाई है और आर कितना है तो आपका यहाँ थ्री है। बस अब इसको सॉल्व कर लो तो ये आपका यहाँ पे सोल्यूशन हो जाएगा। तो ट्वेल्व सी थ्री, तो हम सीधा सॉल्व कर सकते हैं यहाँ पे फैक्टोरियल ट्वेल्व एनसीआर का formula, factorial three factorial twelve minus three हो गया और x की पावर ट्वेल्व माइनस थ्री, तो ये आपका यहाँ नाइन हो गया। अब यहाँ पे ये तीन टर्म है, एक माइनस एक टू है एक वाई है, सबको अलग अलग करो। माइनस वन की पावर थ्री अलग कर दिया, फिर टू की पावर थ्री अलग कर दिया, फिर वाई की पावर थ्री यहाँ पर अलग कर दिया। बस इसको सॉल्व करना है और कुछ नहीं करना है। तो ट्वेल्व माइनस थ्री कितना आएगा, यहाँ नाइन आएगा ना, तो हम ट्वेल्व को नाइन तक खोल लेते हैं। Twelve into eleven into ten into आपका फैक्टोरियल नाइन, आगे नहीं खोला। फैक्टोरियल थ्री तो one into two into three हो गया, और ये फैक्टोरियल ट्वेल्व माइनस थ्री कितना हो जाएगा, तो ये नाइन हो जाएगा। तो नाइन से तो सीधा नाइन कैंसिल हो गया ना, इसीलिए हम इसको यहीं तक रख लिया। और थ्री टू जा सिक्स हो गया, सिक्स के टेबल में कितनी बार आ गया, टू टाइम आ गया।
फिर आपका यहाँ पर x power nine as it is है और माइनस वन माइनस वन है ना, यहाँ पे नंबर जो है वो इवन है या ऑड है। जब भी किसी नेगेटिव की पावर है तो इवन देखो ऑड देखो, तो ये ऑड है तो ये माइनस का वन यहाँ पे बच जाएगा, ठीक है। तो अगर इवन होता तो प्लस का वन होता, ऑड है तो माइनस बचेगा। और टू पावर थ्री कितना है तो आपका एट होता है और ये वाई क्यूब हो गया। अब सारे नंबर्स को एक साथ लिख लो, तो ये आपका यहाँ पर हो गया two into eleven into ten, तो वहां पहले ये तीन नंबर तो यहाँ है और एट यहाँ पर है, और ये आपका माइनस है ना, तो इस माइनस को हम आगे ले जाते हैं, साइन तो हमेशा सबसे पहले लगाते हैं। और ये एक्स पावर नाइन हो गया, ये वाई पावर थ्री हो गया। अब बस इसको आपको सॉल्व करना है, तो माइनस यहाँ पे हो गया तो एट टू जा, या फिर आप ऐसे करो इलेवन टू जा ट्वेंटी टू हो गया, ट्वेंटी टू इंटू एट तो एट टू जा सिक्सटीन का सिक्स वन, ये आपका सेवनटीन हो गया, और ये टेन का जीरो, तो माइनस का one seven six zero x power nine y cube, ये इसका क्या हो गया, फोर्थ टर्म हो गया। तो बिना किसी आ, पूरा एक्सपांड किए हुए हमने सीधा का सीधा यहाँ पे फोर्थ टर्म बता दिया। तो ये सीधा हम जनरल टर्म का फॉर्मूला लगाना है, चार वैल्यू बनाएंगे, तीन तो आपको वैसे ही क्वेश्चन में दी होगी, आर की वैल्यू आपको देखनी पड़ेगी, जो भी आपको टर्म फाइंड करने के लिए कहा है उससे एक कम लेनी है, हमेशा एक क्या करना है, पीछे स्टेप लेना है। फोर कहा है तो थ्री लेना है, टेन कहा है तो नाइन लेना है, और बस वैल्यू पुट करना है और सॉल्व करना है। तो आपको आता ही है क्योंकि कितनी एक पॉइंट वन एक्सरसाइज से हम इसको सॉल्व करते जा रहे हैं। तो ये हमारा final answer, hence fourth term in the expansion of x minus two y की पावर ट्वेल्व इक्वल टू this हो गया। अब देखो सिक्स क्वेश्चन भी ऐसा ही है, उसको आप खुद ट्राई करो, नहीं होता है तो आप वीडियो देखना, अभी आप इसको पॉज करके खुद सॉल्व करने की कोशिश करो। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पे क्या कह रहा है कि अब आपको यहाँ एक्सपांशन करना है किसका, nine x minus one upon three root x की पावर एटीन का। एक्सपांशन करो या ना करो आपकी चॉइस है कि एक्सपांशन करके आप यहाँ पे थर्टींथ टर्म लेकर आओगे या आप सीधा जनरल फॉर्मूला लगा करके। तो थर्टींथ टर्म लाने के लिए हमें इसके एक्सपांशन में थर्टीन टर्म यहाँ पे लिखनी पड़ेगी, तो वो तो हमारे लिए बहुत लेंदी हो जाएगा, तो उस मेथड को तो हम छोड़ देते हैं, उस आइडिया को ड्रॉप कर देते हैं, हम सीधा हमारा जनरल फॉर्मूला लगाते हैं जिससे हम जनरल टर्म को लेकर के आ सकते हैं। तो पहले क्वेश्चन हमारा फॉर्मूले की फॉर्म में नहीं है, बीच में माइनस नहीं होना चाहिए, तो पहले इसको क्या कर देते हैं हम प्लस कर देते हैं, माइनस जिसका है उसको पकड़ा दिया, तो ये माइनस थ्री रूट एक्स हो गया और ये पावर क्या हो गया, एटीन हो गया। अब जनरल फॉर्मूला लिख लें, ठीक है। तो ये हो गया हमारा जनरल टर्म फाइंड करने का फॉर्मूला। बस अब इसमें कुछ नहीं करना है, चार वैल्यू ला करके आप रख दो और आपको यहाँ पे थर्टींथ टर्म पक्की पकाई मिल करके आ जाएगी। तो क्या वैल्यू रखोगे, एन क्या होता है, एन आपका पावर होता है, तो एन इक्वल टू कितना है आपका यहाँ पर एटीन है। ए कौन होता है, तो प्लस से पहले वाला आपका ए होता है, तो ए कितना है आपका यहाँ पर नाइन एक्स है। बी कौन होता है, प्लस के बाद वाला बी होता है, तो माइनस का one upon three root x, ये आपका यहाँ पर बी है। और आर कौन है, तो जो भी टर्म आपको फाइंड करने के लिए कहा है उससे एक कम, क्योंकि ये थर्टींथ टर्म फाइंड करने के लिए कहा है, अगर आप यहाँ थर्टीन रख दोगे तो ये फोर्टींथ टर्म हो जाएगी, तो इसीलिए एक कम यहाँ ट्वेल्व रखेंगे। तो आर कितना हो गया आपका यहाँ पर ट्वेल्व हो गया। बस चारों वैल्यू हमें मिल गई, पुट करो सॉल्व करो और हमें सीधा यहाँ पे थर्टींथ टर्म मिल जाएगी। कितना ईजी है अगर पूरा खोलने से तो।
तो आप यहाँ पे लिखो टी ट्वेल्व प्लस वन, तभी यहाँ हुआ थर्टीन। तो N C R eighteen C R कितना है, तो आपका यहाँ पर ट्वेल्व है। फिर ए कौन है, तो नाइन एक्स की पावर एन माइनस आर यानी एटीन माइनस ट्वेल्व है। फिर बी कौन है, तो बी आपका यहाँ पर कितना है, minus one upon three root x है, इसकी पावर कितनी आर, तो ये आपका यहाँ पर कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया। बस अब हमने लिख दिया, यही हमारी क्या है, थर्टींथ टर्म है। बस अब इसको हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। तो सॉल्व करना तो हमें आता है, एट एनसीआर का formula factorial eighteen factorial twelve factorial eighteen minus का ट्वेल्व हो गया, ठीक है। फिर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, nine x eighteen minus twelve, तो एटीन माइनस ट्वेल्व आपका यहाँ पर सिक्स हो गया। फिर ये ट्वेल्व इसको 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 अलग अलग दे दो, तो ये माइनस वन की पावर ट्वेल्व अलग कर दिया, फिर वन बाय थ्री की पावर ट्वेल्व अलग कर दिया और वन बाय रूट एक्स की पावर ट्वेल्व हमने यहाँ अलग कर दिया। ये तीन टर्म है ना यहाँ पे, देखो इसमें कंफ्यूज मत होना, minus one upon three root x है, तो इसको हम ये माइनस को अलग कर दिया, तो ये माइनस वन, माइनस अकेला तो जाएगा ना, साथ में किसी नंबर के साथ ही तो माइनस लगता है। फिर ये one by three one into one कर देते, तो इस तरह से कर सकते हैं, वन बाय थ्री अलग कर दिया, वन बाय रूट एक्स अलग कर दिया, तो ये वन बाय थ्री अलग हो गया और ये वन बाय रूट एक्स अलग हो गया। अब अगर आप इन तीनों को मल्टीप्लाई करते हो ना, फिर से यही टर्म बनेगी, ठीक है। तो हमने अपनी सहूलियत के हिसाब से कैलकुलेशन ईजी हो इसलिए इस तरह से कर दिया। तो ये आपका फैक्टोरियल एटीन हो गया, ये आपका फैक्टोरियल ट्वेल्व हो गया, एटीन माइनस ट्वेल्व तो फैक्टोरियल आपका सिक्स हो गया। फिर यहाँ भी पावर को अलग अलग कर दें, हमें सॉल्व करना है, तो ये नाइन की पावर सिक्स हो गया, ये एक एक्स की पावर सिक्स हो गया। अब माइनस की पावर क्या है, इवन है, तो ये तो प्लस हो गया, तो इसको लिखने की जरूरत ही नहीं, ये आपका यहाँ पे सीधा सीधा इक्वल क्या हो गया, प्लस हो गया, तो ये हमें नहीं लिखने की जरूरत है। फिर इंटू ये आपका वन की पावर भी ट्वेल्व हो गया और यहाँ पे थ्री की पावर भी ट्वेल्व हो गया, दोनों की इस तरह से सेपरेट हो गया। फिर इंटू यहाँ पे भी वन की पावर ट्वेल्व हो गया और यहाँ पे रूट एक्स की पावर भी क्या हो गया, ट्वेल्व हो गया। बस हम सॉल्व कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। तो फैक्टोरियल एटीन है तो हम सिर्फ ट्वेल्व तक खोलेंगे, बाकी उसको छोड़ देंगे। तो ये eighteen into seventeen into sixteen into fifteen into fourteen into thirteen into factorial twelve हो गया, ठीक है। अब ये फैक्टोरियल ट्वेल्व हो गया, फिर ये one into two into three into four into five into ये सिक्स हो गया। फिर देखो अब मुझे यहाँ पे या तो आप इसको nine into nine into nine six time करके इसको सॉल्व करो, या इसको भी ट्वेल्व टाइम खोलो, या फिर एक आइडिया लगाओ, दिमाग लगाओ थोड़ा सा। नाइन यहाँ पे क्या होता है, नाइन को हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, लिख सकते हैं भाई नाइन पावर सिक्स, तो इस नाइन को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं। अब इसकी पावर में कौन है, सिक्स है, तो इधर भी पावर सिक्स लगा दो और इधर भी पावर यहाँ पे क्या कर दो, सिक्स लगा दो। तो सिक्स टू जा कितना हो गया, ये ट्वेल्व हो गया ना, तो ये इसका मतलब नाइन पावर सिक्स जो है वो थ्री पावर ट्वेल्व के इक्वल है। समझ में आ गया यहाँ से? देखो नाइन को हम थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, क्योंकि नाइन क्या होता है आपका नाइन क्या होता है, थ्री इंटू थ्री नहीं होता है, थ्री का स्क्वायर हो गया। तो हमें नाइन पावर सिक्स को चेंज करना है, जो बड़ा है वो छोटे के अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज हो जाएगा। तो इधर भी सिक्स कर दिया, इधर भी सिक्स किया, भाई बीच में इक्वल का साइन है, जो इधर करोगे उधर भी करना पड़ेगा। तो नाइन पावर सिक्स यहाँ तो कुछ है नहीं, और सिक्स टू जा क्या हो गया, ट्वेल्व हो गया। तो ये तो मेरा यहाँ पे देखो तो सीधा का सीधा कैंसिल हो गया। नाइन पावर सिक्स क्या हो गया, थ्री पावर ट्वेल्व हो गया, एक्स पावर सिक्स है, वन पावर ट्वेल्व क्या होता है, वन ही होता है, और ये थ्री पावर आपका ट्वेल्व हो गया। फिर इंटू यहाँ पे वन हो गया, और ये रूट वाला भी देखो यहाँ पे ये रूट एक्स होता है ना, रूट एक्स को आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, एक्स की पावर वन बाय टू लिख सकते हो। भाई हम रूट को तो ऐसे ही तो खोलते हैं। अब हमारे पास बाहर ट्वेल्व है तो ये रूट एक्स की पावर यहाँ पर ट्वेल्व है, तो इधर भी हम ट्वेल्व से, इधर ट्वेल्व से मल्टीप्लाई किया तो वन बाय टू तो यहाँ पहले से इधर भी ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू से ट्वेल्व कैंसिल हो गया सिक्स टाइम, यानी कि ये रूट एक्स की पावर ट्वेल्व के इक्वल है, एक्स की पावर सिक्स के इक्वल है। तो ये यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, एक्स की पावर सिक्स लिख दिया। तो यहाँ क्या देख रहे हो, थ्री पावर ट्वेल्व से थ्री पावर ट्वेल्व कैंसिल हो रहा है और एक्स पावर सिक्स से आपका यहाँ पर एक्स पावर का सिक्स कैंसिल हो रहा है। ठीक है, तो बिना कुछ ज्यादा कुछ आ, इतना लंबा चौड़ा खोले हमने थोड़ा सा स्मार्टली इसको यहाँ पे सॉल्व कर लिया, तो हमें सीधा का सीधा यहाँ पे दिख गया कि ये इससे कैंसिल हो रहा है, ये इससे कैंसिल हो रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे भी देखो कौन कैंसिल हो रहा है, तो ये ट्वेल्व से तो ट्वेल्व कैंसिल हो गया, फिर वन बाय वन कर देखो सिक्स थ्री जा सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन कैंसिल हो गया। फिर आपका यहाँ पे फोर टू जा एट यहाँ पे है नहीं, फाइव फोर जा ट्वेंटी है नहीं, तो फोर टू जा एट होता है ना, एट से आपका ये कैंसिल हो गया, एट टू जा सिक्सटीन हो गया, फाइव से ये कैंसिल हो गया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो गया। तो यहाँ पे एक्चुअली बचा कौन, seventeen into two into three into fourteen into thirteen बचा। बाकी सारे इधर वाले तो सब कैंसिल हो गए ना, ये तो मैंने आपको एक्सप्लेन किया यहाँ पे, ये बाकी सारे तो यहाँ पे कैंसिल हो गए, भाई ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, कुछ नहीं बचा। जब आप इसको सबको मल्टीप्लाई करके सॉल्व करोगे तो इसका मतलब आपका टी थर्टीन जो है वो कितना आएगा, इन सबको मल्टीप्लाई कर देना, ये तो आप कर लोगे तो वन एट फाइव सिक्स फोर आएगा। तो ये आपकी थर्टींथ नंबर की टर्म है। आपने आपको पूछा ना भाई थर्टींथ टर्म कौन सी है, तो यही आपकी थर्टींथ टर्म है। अब अब आप चाहे एक्सपांड करके भी लिखोगे ना, सॉल्यूशन तो आपको यही करना है। वो आपको कह देगा भाई ये आपकी थर्टींथ टर्म है, लेकिन वहां पर भी आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा। तो अगर उस मेथड से करोगे एक्सपांड करके पूरा लिख करके, तो वो तो एक्स्ट्रा काम करना ही है, उसके अलावा ये सारा का सारा भी आपको वहां पर सॉल्व करना है। तो हम वो एक्सपांड वाला काम क्यों करें, हम सीधा थर्टींथ नंबर की टर्म लेकर के आ गए और हमने इसको यहाँ पर सॉल्व कर लिया। तो I hope आपको ये सिक्स क्वेश्चन जो थे आ, किस किस टाइप से आपको पूछेंगे वो सारे आपको समझ में आए। अब नेक्स्ट वीडियो में हम हमारा एक और मेथड था यहाँ पे मिडिल टर्म वाला, तो मिडिल टर्म वाले क्वेश्चन हम अब नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। Thank you. और नोट्स के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, नहीं तो MathsTeacher डॉट ब्लॉग पे भी आपको नोट्स मिल जाएंगे।